नमस्कार प्रणाम नमन्टू अल अफ माई दियर स्टुडेंट्स, मुजिक लेनर्स, लिसनर्स और लवर्स सभी को मेरा नमस्कार प्रणाम अविनंदन यह जो आज मैं वीडियो बना रही हूँ इस तबला क्लास लेसन में यह connected है तबला क्लास लेसन नमबर 236 जिसमें मैंने जपताल का मुखडा बनाया था यह वीडियो मैं एक प्राक्टस वीडियो बना रही हूँ जिसके साथ आप जपताल की प्राक्टस कर सकते हैं और मुखडे को किस तरह से इस्तमाल करना है यह भी मैं इसमें आपको दिखा रही हूँ तो आप इसके साथ प्राक्टस कर सकते हैं अपयो विडियो को आप जपता बनाया रही ह retard करना ही यह स्था कर सकती है विडियो रहे प्राक्टस कर सकते हैं इसमें जपताल का बसक प्राक्टस बाशीं कर सकते हैं तो दोनों ही लेसंस हम इसमें प्रक्टिस कर रहे हैं, तबला क्लास लेसं नमबर चबालेस और दोसो चथेस. So, we are already using ठेका अफच्प दाल, which is तबला क्लास लेसं नमबर 44, and also मुखडा तबला क्लास लेसं नमबर 236. So, these two videos, lessons, we are practicing in this भजन. इस भजन में हम दोनों ही लेसंस को प्रक्टिस करेंगे आज. First of all, I am going to play this song in a very simple manner for beginners of जप्टा, beginner students. सबसे पहले में, जिनों ने अभी जप्टाल को बजाना शुरू किया है, जो प्रारंभिक विध्यार थी हैं, उनके लिए में सरल तरीके से, एक्दम, सिंपल तरीके से, ये जप्टाल का ठेका बजा रही हूं, जिससे की वो आराम से प्रक्टेस कर सके हैं. I'm just playing in a very simple method, so everybody as a beginner student can practice with the first video. So this video is for beginners and my next video is for advanced and intermediate students. Here is the lesson for you. चलिए, हम लोग प्रक्टेस करते हैं, इससे आपको बहुत हल्प मिलें. विकारों ने मेरा जनु रूटके मुक्तर को इसाम क्यों दे दियां? विकारों ने मेरा जनु रूटके मुक्तर को इसाम क्यों दे दियां विकारों ने मेरा जनु रूटके मुक्तर को इसाम क्यों दे दियां मैं दिन रात बिश्यों में दुगा रहां विकारों ने मेरा जनु रूटके मुक्तर को इसाम क्यों दे दियां? विकारों ने मेरा जनु रूटके मुक्तर को इसाम क्यों दे दियां विकारों दे दियां मिला किस लिए? मैं समझा नहीं ऐ मेरे रहनु माँ ये मानव कचूला मिला किस लिए? मैं ही रा जनम को युही बर्त लिए? मैं ही रा जनम को युही बर्त लिए? विशन की खाथे दवाता रहा मिकारों ने मेरा जनम को युही बर्त लिए? मुक्तर को इसाम क्यों दे दियां मुझे क्या पता था? ऐ मालिक मेरे लिया के हर श्वास में ही तेरा आणाम है मुझे का पता था? ऐ मां एक मिले कि हर शास में ही तेरा नाम है कि हर शास में ही तेरा नाम है मैं दुनिया की खाते युही नगर तुरी मैं दुनिया की खाते युही नगर तुरी पे मूले इनको उटाता रहां वेकारों ने ना जनम उपते युह वह करते को जिलसान क्यों दे भी आता पिपाजो हुए तेरे पर्मात्मा मुझे सत्य गुरू की शर्म गई पिपाजो हुए तेरे पर्मात्मा मुझे सत्य गुरू की शर्म गई मुझे सत्य गुरू की शर्म गई तो आदूर तम ग्यान दी पत जया तो आदूर तम ग्यान दी पत जया उच्छी चम में बहारा दे लिए विकारों ने लिए जनम भूट पर अपर दे तो रोजां क्यों दे लिया मेरे नरात विशयों में बूट आद एसे जनम दे लिए जनम दे लिए ठाल के दे लिए जनम दे लिए जनम दे लिए जनम दे लिए प्रिकारों ने मेरा जनम रूटते मुकातर कोई जाम क्यों दे दिया प्रिकारों ने मेरा जनम रूटते मुकातर कोई जाम क्यों दे दिया प्रिकारों ने मेरा जनम रूटते मुकातर को जाम क्यों दे दिया प्रिकारों ने मेरा जनम रूटते मुकातर कोई जनम रूटते मेरा जनम रूटते मेरा जनम रूटते मेरा जनम रूटते मैं ही राजनम को युही बैट रे मैं ही राजनम को युही बैट रे विशयों की खाथे इंगवाता रहा मिकारों ने मेरा जनम दूपते रहा मकाद करको इंजानों क्यों दे दिना मुझे क्या पता आए मालिक मेरे के हर श्वार में ही तेरा नाम है मुझे क्या पता था आए मालिक मेरे के हर श्वास में ही तेरा नाम है मैं दुनिया की खाथे युही रह तरी मैं दुनिया की खाथे युही रह तरी पिरोल इद को उटाता रहा ये थारोली मेरा जनुम्रू तो तो ये तो अंदर को इंजानों क्यों दे दिना पाजो हुई तेरे पर्मा अत्मा मुझे सत्रे गुरू के तेरे पर्मा अत्मा शरण गई के पाजो हुई तेरे पर्मा अत्मा मुझे सत्रे गुरू के शरण गई मुझे सत्रे गुरू के शरण गई वादूर तम ग्यान दी पत जरा वादूर तम ग्यान दी पत जरा उचरे चांब में बहाद दी विकारों ने विया जनम उटे पर्मा अत्मा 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 गई तो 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 रोजा मों क्यों दे दी आ मेरें राक विशयों में बूलारा तो इस से जांदे बिदी नग में दे दी आ इसे यां देखिया ना देखिया इसे यां देखिया देखिया इसे यांद में मैंने तहाई लगाई है in the end I have used तहाई which I taught you already in छब्ताल if you go to my playlist of छब्ताल if you are following my lessons in a proper order so it's there जो तहाई मैंने use की है अगर आप तबला लेसंस को धम से फॉलो करेंगे तो उसमें मैंने सिखाई है जबताल के प्लेइलिस्ट में आपको स्टार्टिंग में ही मैंने ये वाली तहई सिखाई हैं तो आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं तो अभी आपने देखा कि किस तरह से मैंने पहले बिल्कुल सिंपल तरीके से इसको बजा के आपको दिखाया उसके बादने मैंने एक्स्ट्राइस के साथ आपको करके दिखाया और इसी तरह से आप प्रयास करिये और प्रक्रस करिये आपकी प्रोग्रस बहुत अच्छी होगी so you just saw that I showed you a first round with the simple and straight balls of जबताल and in the second round I played with some extra strokes which I taught you already and if you try practicing like that you will definitely get success and you will achieve all these goals जिस तरह से मैंने तहाई लगाई है जिस तरह से मैंने मुखडो को इस्तमाल किया है आप बिल्कुल वैसे ही कॉपी कर ले उसके तीस तरह जो interlude music आया है उसमें मैंने एक आवर्थ लेट करके मुखडे को लगाया है दोनो ही तरीके से आप लगा सकते हैं दोनो ही तरीके ठीक हैं ठीक हैं? So you have seen that how I used तिहाई and मुखडा You try to exactly memorize like that in the beginning and gradually you will understand how to use in all the thoughts So exactly I try to play in the third antra music one avartan later One round later I played mukhda तो वो भी बजाया सकता है So you can play in this way also and you can play the other way also One round before also, one round after also After will be considered more professional, more perfect So try to play both of them, both of the styles Both are right Okay, here I would like to conclude my lesson You take care all of you, stay safe, stay blessed See you soon in my next video Till then Jai Shri Singing in Tabla Free of cost from Rajna Mehra Please click the subscribe button below Also, make sure to click the bell button and turn on your YouTube notifications To watch videos as soon as they are posted